नमश्कार में उप्रिया आपका स्वागत है पिहारी न्यूज में चली जानते हैं देश विदेश की 11 प्रमुख खबर को जानकारी के लिए आपको बता दे अर्थ दे के आज 50 साल पूरे हो गए हैं प्रित्वी पर रहने वाले तमाम जीव जन्तु ओपर और पेर पौधों को बचाने तथा दुनिया भर में पर्यावरन के प्रती जागरुकता बढ़ाने के लक्षे के साथ 22 अप्रेल 1970 के दिन अर् Rapid Testing Kit का परीक्षण नहीं हुआ सफर Rapid Testing Kit का सोटी पर नहीं उतर पा रहा है जिसकी जानकारी चिकित्सा एवं स्वास्त मत्री डॉक्टर रगुशर्मा ने दी है इसके साथ ही उन्होंने कहा है कि प्रदेश में कोरोना की बास्त विक्ता को जाचने के लिए ही टेस्ट की जा सकता है Microbiology के अंतरगत बनाई के कमीटी के नुसार accuracy 54 ही आ रही है जबकि इसकी accuracy 90 प्रदेशत होनी चाहिए थी उन्होंने यह भी बताया कि टेस्टिंग के वक्त ICMR के टापमान सहित अन्य गाइडलाइन के पूर्णता से पालन किया था लेकिन फिर भी टेस्टिंग के बत आरहे है पर नाम काफी अलग है अशोग गहलत ने केंद्र सरकार से प्रवासी कु घर जाने का मौका देने की कही बात मुख्यमंतरी अशोग गहलोत ने केंद्रिय ग्रह मंतरी अमिश्चा से फोन पर बाचीत के दौरान राजस्थान में आठके प्रवासियों और विभिन प्रदेशों में रहरे राजस्थान में एक बार फिर से अपने घर जाने का मौका दिये जाने की मांग की है इसके साथ ही उन्होंने मंत्राले के अधिकारियों से बात कर सकरात्मक निर्णय लेने का आश्वासंदी है वही अशोक गहलोत ने विभिन राजियो के मुक्ही मंत्रियों से भी बात चीत कर पाकिस्तान की प्रधानमंत्री इमरान खान का हुआ गए क्यूंकि हाली में वह कोरोना प्रभावित व्यक्ति के संपर्क में आये थे जो इसके बाद ऐतियात के तौर पर उनकी जाज करवाई गयी है लेकिन अभी उनके रिपोर्ट का इंतिजार है वहीं खबरों के माने तो इमरान खान ने खुद को कुछ समय के लिए आईसोलेट कर लिया है खबरों के माने तो पाकिसान की प्रिधानमत्री इमरान खान ने कुछ दिनों पहले अब्दुल सत्तार के बेटे से मुलागात की थी इसके साथी उन्होंने पृधानमंत्री इब आन खान की एक करूर रिपोर्ट का चेक भी दिया था बीते दिन अब्दुल सत्तार के बेटे को कोरोना रिपोर्ट पॉजिटिव पाए गया है हाला कि अभी उनकी हालत स्थिर बताई जा रही है रेकिन प्रिधान मंत्री मरान खान में कोरोना के होनी की आशांग का और ज्यादा बढ़ गई है लोगडान का जायदा ले ने आई केंदर की टीम का पूरा सहयोग किये जाने का बंगाल ने दिया आश्वासन जहां बीते दिन मुख्य मंत्री ममता बैनर जी ने पश्विम बंगाल में केंदर सरकार द्वारा भेजी के टीम पर आपत्ती जताई थी वही अब उन्होंने केंदर सरकार द्वारा भेजी के टीम का पूरा सहयोग किये जाने का आश्वासन दिया है हलाकि पहले टीम का पशिम बंगाल में घुशने से रोक दिया गया था जिसके बाद राजेपाल जगदीब धनकर ने कहा था कि मम्ता बैनर जी सम्विधान की अभेलना कर रही है लेकिन इसी बीच पशिम बंगाल ने केंद्रिय ग्रे मंतराले को पत्र लेकर केंद्रिय टीम के प्रदेश दौरे के दौरान हर संभव मदद का भरोसा दिलाया है साथ ही उन्होंने उस बात की भी निंदा किये जिसमें यह कहा गया है कि मम्ता बैनर जी की सरकार ने केंद्रिय टीम को प्रदेश सरकार की ओर से सहयोग नहीं मोहया करवाई है हमारी सरकार से जो भी किंद्रे सरकार को मदद की जरूरत होगी हम हर संभव उनकी मदद करने की कोशिश कर रहे हैं और आगे भी करते रहेंगे कोरोना के बढ़ते असर के बीच दिल्ली से आई राहत भरी खबर कोरोना के बढ़ते मामले में दिल्ली का नाम भी शामिल है क्योंकि दिल्ली में भी बीटे दिन तक कोरोना प्रभावितों की संख्या दिन प्रते दिन बढ़ती जारी थी लेकिन अब राजधानी दिल्ली में प्रभावितों की संख्या कम देखी जा रही है जो फिलहार रहात भरी खबर है मार्च के दूसरे सब्ता में पहला मामला दर्श किया गया था जिसकी बाद पहली बार COVID-19 मामलों की संख्या में गिरावर देखी गई है एक मीडिया हाउस की रिपोर्ट के अनुसार बीते दिन कुल मिलाकर 1498 पर पहुँच गये थी यानि की दिल्ली में नए मामले मिलने की संख्या में गिरावर देखी गई है साथी ठीक होने वालों की कतार बढ़ गई है जिसने दिल्ली को एक नई उमीद दी है और जल्दी कोरोना के चारी जद्धो जहत को पार करने की हिम्बत भी दी है इतना ही नहीं दिल्ली में प्लाजमा तकनीक का इस्तमाल भी श असर पढ़ने की उमीद जोताई गई है वहीं ग्रीन कार्ड मिलने के इंतिजार में बैठे है उन्हें भी अभी निराशा हाथ लग सकती है खबरों की माने तो इस प्रक्रिया में और देरी होने की संभाबना है वहीं उन्होंने कोरोना पर बाइट हाउस में अपनी नियमी को बनाकर आर्थिक परिस्थितियों पर आधारित आकलन जरूर करूंगा सरकारी कर्मचारियों के महंगाई भत्य पर लगाई गई रोग प्रिथान नरेंद्र मोदी के आवाज पर आज सुबह 11 बजे क्याविनेट की बैठक हुई है जिसमें कोरोना के बढ़ते असर पर च जनवरी से 31 संबर 2020 तक बढ़ा दिये गये डिये के प्रस्ताव को पेश किया गया था लेकिन एरियर के तौर पर भुगतान किया जाने का पैसला सरकार ने सुनाया है सरकार के फैसले का असर चोवन लाग सरकारी कर्मचारी और पैसल ठाक पेंशन भोगियों पर पड़ेगा फेस्बुक रिलाइंस जियो का 9.9% खरीदने की कर रहा है तैयारी फेस्बुक ने हाली में 9.9% हिस्सेदारी के लिए रिलाइंस जियो से 43,574 करोर रुपे के साज़दारी की है फेस्बुक और जियो का साथ आना कई मायनों में ज़रूर है ये भारत के टेकनोलोजी कंपरी ने इससे पहले मायनोरिटी स्टेट के लिए इससे बड़ा निवेश नहीं किया होगा मैं कोवेड-19 के इस माहौल में रिलाइंस जियो ने अपने सभी ग्रहकों के साथ भरोसे की एक नई कड़ी को स्थापित क्या है खबरों के माने तो जियो के एक ऐसे डिजिटल भारत का निर्मान करना चाहता है जिसका फायदा 130 करोड भारतियों और व्यवसाईयों को मिले एक ऐसा डिजिटल भारत जिससे खास तोर पर देश के छोटे व्यापारी, माइक्रो, व्यवसाई और किसानों को मजबूती मिल सके जीओने भारत में डिजिटल क्रांती लाने और भारत को दुनिया की सबसे बड़े डिजिटल ताकतों के बीच एहम स्थान दिलवानी के लिए में हैत्वपून भूमिका निभाई है रोहेश शर्मा को विजडन में पुरसकार ना मिलने पर सुनिल गवासकर ने जताई आपती नहीं के इस पुरसकार के असली हगधार थे सिर्फ सुनिल गवासकर नहीं नहीं बलकि पूर भारते क्रिकिटर VVS लक्षमर ने भी रोही शर्मा को सान नहीं मिलने पर हैरानी जताई है, आपकी जानकारी के लिए आपको बदा दे, साल 2019 के एक दिवसी वर्ड कप में रोही शर्मा ने शांदार रन बनाये थे और टूरना मिट में पांच बहतरीन शतक लगाये थे पर फिर भी उन्हें यह पुरसकार नहीं दि तोर पर इस शब्त को हेडशेव कहा जाता है, मैं हमेशा से कही कहता हूँ कि जुनिया में दो थरह के आदनी होते हैं, एक गंजे और एक भविश्य के गंजे, क्लब में आपका स्वागत है सर, गंजो की महफिल में आपका बालो रही स्वागत है, जिसके बाद कपिल देव के इस नए लुक की तुलना भावली फिल्म के किरदार का टपा से करें, तो महीं कुछ फैन्स ने कपिल को RDX यानी की वेलकम फिल्म में फिरोस खान के किरदार को बताया है, तो चलिए बढ़ते आज की सवाल के और आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, रोहिशर्मा को विज